दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल इजी टू लर्में फ्रेंड्स वन्स अगेंड मैं आपके सामने एक नय वीडियो लेकर आचुका हूँ तो फ्रेंड्स आज का जो हमारा क्लास 12 MP बोर्ड में जो स्टुएंट्स पढ़ रहे हैं हिंदी मीडियम से हैं उन लोग के लिए मैं एक वीडियो लेकर रहा हूँ lesson 11 है और उसका title है the rightful inheritors of the earth प्रत्वी के उचित अधिकारी चले फ्रेंड्स देखते हैं इससे पहले कि अपने lesson को start करें पहले question आप से पूछा गया है what are the pest and how do they harm us should they exterminated यह जो जीव जन्तु कि टानू क्या है क्या वे हमें हमेशा नुकसान पहुंचाते हैं क्या उन्हें यहां से हमेशा के लिए निस्ट हो जाना चाहिए बरबाद हो जाना चाहिए तो friends चलिए देखते हैं Insect or animal that destroyed plant ऐसे जीवानू, किटानू जो की ओधो को नस्ट करते हैं and food और भूजन को नस्ट करते हैं are called pest इन्हें हम कीट नसी कहते हैं They harm us by destroying crops यह हमारी फसलों को नस्ट कर देते हैं और हमें नुकसान पहुंचाते हैं No, they shouldn't be exterminated इन्हें हमें नस्ट नहीं करना चाहिए They too are entitled to the produce of earth क्योंकि ये भी इस प्रत्वी में जितने भी produce होता है भूजन उसके ये भी entitled ये भी अधिकारी है चलिए friends इनको अब हम समझते हैं कि क्या हम लोगों के अलावा इनका भी असते तो जरूरी है या नहीं है एक ऐसी छोटी सी कहानी इसमें आपको समझ में आएगी है अंत में कि क्या इनका कोई अपना रूल है When I became the owner of a tiny little piece of wide earth जब मैंने एक छोटा सा जमीन का टुकड़ा खरीदा और मैं उसका मालिक बन गया मतलब एक आदमी ने छोटा सा जमीन का टुकड़ा खरीद लिया तो सुभावी के कि वो उसका मालिक तो हो गया I firmly believed that my future was secure तो मुझे ऐसा लगने लगा कि मेरा जो अबभविश है वो एकदम सही अनिशिन थे It was two-acre plot with coconut palms इसमें दो एकड़ थे जिसमें coconut palms ही है An old house इसमें एक छोटा सा पुराना घर भी है That could be renovated और इसको renovate किया जाना था भी पुताई हुताई किया नहीं थी ठीक करना था Those were the days when the price of coconut was spiraling ये इन दुनों की बात है जबकि coconut ये नारियल के जो दा में बहुत तेजी से बढ़ रहे थे I severed the thought of palms ladden with coconut मैं उन पेड़ों को देखकर खुशी से भर जाता था कि देखो कितने इसमें नारियल ही नारियल भरे पड़े है It was a happy existence बहुत ही खुशनुमा महुल था friends But then arrived the interlopers लेकिन तभी वहाँ पर कुछ घुसपीटी है आ गए Trespassing वो अंदर बढ़ने लगे मतलब वो मेरा जो डोर था जो फेंसिंग लगी थी उसको पार करने लगे floating the legality of the ownership documents जबकि मैं उन्हें बता रहा हूँ वो बिलकुल नहीं देख रहे कि इसका मालिक में हूँ मतलब मेरे पास ownership document है यहने कोई registry वगेर है उसको भी legal document को भी फ्लोट कर रहे हैं हवाँ में उड़ा रहे हैं दीख नहीं रहे है violating the fence at boundary हर boundary को violate कर रहे हैं बाड़ से उपर आ रहे हैं defying the century मेरे जो संत्री है वफादार कुता है उसको भी वो defy कर रहे हैं इंकार कर रहे है my dog शान मेरा dog जो कुता है वो मेरा वफादार चोकिदार है उसको भी वो नजर अंदाज कर रहे हैं they did not seem to be care for anyone in the world ऐसे अंदर आ रहे हैं जैसे कि उन्हें लगता है कि यहां पर कोई है नहीं उनके अलावा not even the government यहां तक कि सरकार को भी नहीं मान रहे the first arrival the birds सबसे पहले पक्षी पूरे अंदर आ गए and butterflies और तितलियां भी आ गई a variety of birds और हजारों प्रकार के पक्षी अंदर आने लगे and so many many butterflies और हजारों प्रकार की तितलियां अंदर आने लगी and purged और वो किसी पेल की डाल में बैठने लगे on the bow of the tree किसी भी पेल की साखाओं में बैठने लगे and plant छोटे-छोटे पौधो में भी बैठने लगे the butterflies fluttered around the courtyard flashing their color in the sunshine जितनी भी तितलियां थी वो चारो और तेजी से आंगन में flutter कर रही थी घूम रही थी चारो और flashing their color उनके जो colors है वो इतने चमक रहे थे सूरज की रोस्नी में बहुत अच्छा लग रहा था we could not show off the chirping birds हम लेकिन वो चह चाहती उनकी जो आवास थी वो बहुत कानों को चुबने लगी थी लेकिन मैं उन्हें भगा नहीं सकता and butterflies ना तो हम तितलियों को भगा सकते थे हजारों की संख्याओं में थी आई क्रो मुझे वो जो कोवे की जो काउं काउं की जो ध्वनी थी दियर रोकस जो उसकी करकस जो ध्वनी थी काउं काउं वाली friends was more insufferable than the racket of the other world जो दूसरे पक्षी आ रहे थे उनके racket से ज़्यादा मुझे उन कोवे की करकस ध्वनी लग रही थी मेरे काउं में चुब रही थी beside the soup down on the chicks जैसे वो जो छोटे छोटे कीड़े मरे पड़े थे नीचे उन पर जपट्टा मारने के अलावा they were followed by hawks उनके पीछे पीछे बाज आ रहे थे and that trees on the coconut palms और जो की coconut के जो पेड़ है जो नर्यल के पेड़ पर आकर सिथ होकर उस पर बैठ गया with the same intent वो भी उसी उसी रादे से बैठे थे कि हमें भी यहाँ पर कोई ने कोई सिकार मिलेगा they kept and watch and waited वहाँ पर बैठ गया और वहाँ पर वो इंतजार करने लगे soon there were mangoes फिर तभी वहाँ पर नेवला आ गया in bamboo thicket and foxes in dust strawberry patch और तभी वहाँ पर वो जाड़ियों में जो बास की जाड़ी थी उसमें वो बैठ गया एंड foxes लोमड़ी भी आ गई in the strawberry मतलब वो जो जाड़ियों का जुरमट जो एकटा वहाँ पर पेड़ लगे थे उसमें से बहुत सारी लोमड़ी आ गई near it उसके पास मैं ready to pounds on the hands और वो भी सिकार की तलास में छुटी छुटी मुर्गियों पर सिकार करने की तलास से वहाँ पर बैठ गई even as I wondered और तब मुझे बड़ा अश्यर हुआ बड़ा में बिसमें में आ गया what right this creature और यह कुन सा प्राणी है had to be my own land मेरे ही जमीन पर आकर बैठा है these creatures their immersed fears बहुत बड़ा और भारी यह प्राणी था creature without hands ऐसा प्राणी जिसका कोई हाथ नहीं था और legs कोई पेर नहीं था और wings कोई पंक नहीं थे a cobra it stood before me एक कोगरा था जो मेरे सामने आकर खड़ा गया dignified majestic एक गोरव साली एक भव्य जैसा उसका सरीर था वो एकदब भव्यता से खड़ा हो गया its hood spread उसने अपना फन फैला लिया out as if asking me ऐसे अलग रहा था मानो मुझसे ही पूछ रहा हो what business I had on this page कि इस जगे पे तुमारा क्या काम है मतलब वो मुझे ही कह रहा है कि तुम याँ पर क्यों हो यह उसकी जगे है I said you had better leave my two acre land मैंने उससे कहा इससे अच्छा होगा कि तुम मेरे दो एकड़ की जमीन से यहां से दूर चले जा immediately तुरंद but then तभी where could I go कि मैं कहां जा सकता हूँ hadn't almost the whole of this earth had been bought by man लगभग almost the whole of the earth तब मैंने यह सोचा वो कहां जा सकता है क्योंकि लगभग इस प्रत्वी का हर एक हिस्सा तो कोई ना कोई हिस्सा जमीन ने खरी किसी ने किसी इंसान ने खरीद रखा है bit by bit हर जमीन कर तुकड़ा खरीद रखा है my wife said jackfruit has opened मेरी wife ने कहा कि कठल पक चुके हैं but squirrel are cross feasting on it लेकिन जो गिलेहरिया हैं कोवे हैं वो इसमें भोजन का मज़ा ले रहे हैं वो ऐसा लगता है कि अपनी party मना रहे हूँ birds and bats are eating up all the guavas पक्षी और चमगादर जो अमरूद और जामफल के पेड़ लगे हैं चीकू इसपुताज चीकू एंड ग्राफ्ट मेंगो और जो कच्चे आम लगे हैं उसका मज़ा ले रहे हैं but that's the beauty of it लेकिन यही तो सुन्दरता है I remarked मैंने कहा God Almighty who hold the universe together की परमात्ना में सबको एक साथ बांद रखा है without a single probe किसी को भी एक विसेस अधिकार नहीं दिया has created a variety of things कई हजारों चीजें उसने बनाई है forest creature अपने जीवन के लिए अपने प्राणियों के लिए fruits उन्होंने फल बनाये edible roots खाने योग के जड़ बनाये grass घास को बनाया green अनाज flowers फूल, water, पानी, air, हवा, warm, उस्मा, and light और प्रकास को बनाया don't you think we should remind ourselves always that birds क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता कि हमें इनके बारे में भी हमें सा याद रखना चाहिए that birds, beast and insect to entitle to the produce of the earth तुम्हें नहीं लगता कि ये पक्षी, जंगली जानवर और ये छोटे-छोटे की टा ये पैदा होती है, उन पर इनका भी अधिकार है, Almighty God, how unfortunate it is, लेकिन है परमात्मा, ये कितनी दुरभागी की बात है, that rats have to be killed, लेकिन अब इन चुहों को मरना ही होगा, so that we can live, तभी हम जिन्दा रह सकते हैं, can human being not survive without destroying other creature of the earth, क्या हम इंसान लोग किसी दूसरे प्राणी को ब बिना हमारे क्या जिन्दा नहीं रह सकते, what we need is a scientific method, हमें क्या विज्ञानिक तरीका चाहिए, a novel idea, सबसे बैतार idea है, सबसे अच्छा उपाय है, that will make it possible for us, जो हमारे लिए संभा है, to live without killing the creature, बिना भी किसी एक प्राणी को हमारे जिन्दा रहना हो, ओ creature of rate है, चुहे, जो बनाने वाले चुहे, bear with this, हमको सेहन कर लो, they are going to be exterminated, अब उनका मरना तह, नस्ट होना तह, throw creature, अब उनके साथ विश्वास घ्यात किया जाएगा, the issue is the loss of 900 coconut every month, क्योंकि यहाँ पर सवाल, हर मेने 900, जो coconut नारियल के पेल लगे, उनके पर सवाल आ चुका है, the sole mean of our livelihood, क्योंकि मुख्य मुद्दा हमारे जीवन यापन का है, forgive us, हमें माफ कर देना, after shopping two hour, my wife return home, मेरी पत्मी बजार चली गई, और दो वंटे की shopping के बाद, घर आई, along with other item of purchase, was a large thing of red poison, बहुत सारे सामान थे, उसमें एक बहुत बड़ा टीन एक डबबा था, जिसमें चुहों की मारने की जहर था, the poison was made with bananas, अब ये जहर को केले में मिला दिया गया, rice, चावल में मिला गया, tapico, tapica एक फल आता है, उसमें मिला दिया गया, and kept all other places, और हर जगे रग दिया गया, beneath the coconut tree, उस नारियल के पेड़ के नीचे भी रख दिया गया, in four days, चार दिनों में, five hands, पांच मुर्गियां, twelve squirrel, बारा गिलेरी, 200 rats, 200 चुहे, and a cat, और एक बिली, disappeared behind the curtain of the time forever, समय के पर्दे में, हमेशा हमेशा के लिए दफन हो गया, dead rats rotated in the attic, मरे हुए चुहे, एक अटारी, उनका बहुत बड़ा धेर बन गया, death was everywhere, सब जगे मौती मौती, the stench spread all over the house, पूरे घर में उनकी दुरगंत चा गई, but the tender coconut continue to fall, लेकिन तब भी हमारे नारियलों का गिरना बंद नहीं हुआ, a fortnight passed, लगभग, एक पकवाड़ा बीद या 15 दिन भीद गया, the coconut pump climber then said, जब एक coconut जो नारियल के पेड़ पर हमने चड़ा हुआ, देखे, the owl are the culprates, सबसे मुख्या प्रादी तो उल्लू था, the peak at the tender coconut, जब वो उस पर चोच मारते हैं, but that was really an old saying, लेकिन हमें तो जहां तक कहा गया है, कहावत है, अमित, ये एक चल रही है, कलपना परिकलपना है, they had heard from their fathers की, हमने अपने पूर्वजों से सुना है, that the owl is not a vegetarian creature, की owl जो है, वो कोई साकाहारी तो जन्तु है नहीं, after a couple of months, तभी कुछ महिनों के बाद the real culprit were discovered the bats, तब हमने main जो सबसे मुख्य अपराजी को पकड़ी लिया, और वे थे चमगादड़ों, after dusk, अब हमने तै कर लिया, huge bats come in a swarm, यह एक बहुत बड़ा जुंड आता है, इनका चमगादड़ों का, and cling to the tender coconut, और छोटो छोटे हमारे कोमल नारियल के पेड़ों पर वो टंग जाते हैं, they groove उन्हें कुतर देते हैं, into the tender flesh, उनकी जो तचा होती है, कोमल तचा में ही वो कुतर देते हैं, and have their fill of coconut water, और अपना जो coconut का पानी है, वो पूरा पी लेते हैं, after eating the kernels, वो गिरी को भी खा जाते हैं, they fly away, फिर वो दूर भग जाते हैं, and gratified, संतुस्त हो के जाते हैं, let's buy a gun, चलो आज एक बंदूग खरीते हैं, said my wife, तेरी पत्नी ने का, we can shoot bats, अब हम उन्हें मार सकते हैं, पूलकेट्स with it, और हम जो एक पूलकेट्स आती हैं, निवला जैसा जीव जनतु रहता, उसको भी मार सकते हैं, not me, मुझे नहीं, मैं नहीं, I shall not be a party to that, मैं नहीं जाओंगा तुमारी party में, the gun is a symbol of cruelty, जो बंदूख है, वो हिंसा का प्रतीक है, it is a child of sin, यह पाप का किसी आदमी को तो इसको खोज नहीं नहीं चाहिए था, my wife's cousin turned one day with an expensive, तभी मेरा wife का जो चचेरा भाई एक दिन आ गया, with an expensive grim looking gun, वो एक gun लेकर आ गया, and said, और उसने कहा, within a 10 mile circumference, 10 mile के परिदी में, nearly 3000 coconuts are being destroyed, लग बग 3,000 coconut के पील, खतम हो चुके हैं, nest हो चुके हैं, every day, per day हो चुका है, there is no point of shooting, the bats at this spot, लेकिन यहाँ पर कहां पर हम इतने सारे चंगादड़ों को मारेंगे, यह नहीं spot सहीं नहीं है, on a little isolate nearby, यहाँ पास में एक छोटा सा पानी का deep है, मतलब वहां तालाव है, stand in old temple वहाँ पर एक पुराना मंदिर भी है, next to its grow a pear of banyan tree, वहाँ पर कुछ banyan के बर्गत के पील लगे हुए है, you can see at least 3,000 bats, तुम आँ देख सकते हो कि लग बग 3,000 वहाँ पर चंगाद़ बैठी होती है, changing on the two trees, और वो दोनों पेडों में ही लगातार बदलती रहती है, I will finish them if not in a one day, यदि एक दिन में नहीं हुए तो in two, यदि एक दिन नहीं तो दोर तीन दिन में तो हो ही जाएगा, don't you want to witness the glorious sight of 3,000 bats being slaughtered, क्या तुम 3,000 चंगाद़ों की जब में मारूंगा तो इस भव्य द्रस्य का दरसन नहीं करोगे, I pray it firmly, मैंने उनसे उत्सुकता से मैंने प give yourself, मैंने का चंगाद़ अपने आपको बचा लो, it was the astonishing, कि बड़ा ही आश्चर था, a miracle, एक चंगाद़ था, the bats were saved, कि वो चंगाद़ बज गई, my wife and cousin return, same face, मेरा पत्नी और मेरा जो साला था, वो ऐसे मूलट का क्या गए, सर्मिन्द होकर आ रहे, deflated मूलट का हुए आ रहे, as deadly, व्यथित होकर आ रहे, my wife said, मेरी पत्नी ने का, we just managed to escape, हम बाद मुस्किल बच पाए है, by the skin of our teeth, हम बाल बाल बच पाए है, जिन्दा में तो हम मरी जाते, there are some houses kept the temple, क्योंकि उस मंदिर के आज़ पास कुछ घर बने हुए थे, in a split second, कुछी second में, about 100 people armed with the lethal weapon surrounded us, लगबक 100 लोगों ने हमें, एकदम घातक हतियारों से less, उन लोगों ने हमें घेर लिया, and they threatened to kill us, और उन्होंने हमको ये धंकी दी, कि हम तुम्हें मार डालेंगे, if we shot at the bats, यदि तुमने एक भी गोली चला दी इन चमगाद़ों की तरफ, do you know, तुम्हें पता है क्यों, they believe बुलुग मानते हैं, that bats are the soul of our ancestor, कि ये चमगाद़ हमारे पूरवज हैं, हम जब हमारे जब पूरवज मर जाते हैं, तो वो चमगाद़ का रूप लेके इसी पीड़ पर रहते हैं, I took a decision then, तब मैंने वहने ने लिया, in no uncertain term I said, तब मैं बिलकुल अनिशित बात कहके मैंने कह Bats are not the soul of our ancestor, कि ये चमगाद़ भले हमारे पूरवज ना हो, उनकी आत्माएं ना हो, but they are one among God's many creatures, लेकिन वे लोग भी, वे लोग भी हजारों creature में भी एक creature हैं, एक प्राणी हैं, let coconut be destroyed, हो जाने दो, जितने नारियल नस्ट होते हैं, हो जाने दो, that doesn't matter, कोई फरक नहीं पड़ता, let us be satisfied with what we, what we get after they have taken their share, उनके खा जाने के बाद, जितने वो पेड़, जितने coconut वो खा लेते हैं, उनके खा लेने के बाद, जितना बज गया, हम उसको ही अपना मानेंगे, they certainly have a right to the coconut, उनका भी अधिकार हैं इस coconut पर, क्योंकि वो भी इसी प्रत्वी के जीवजन्तु है, they too are part of almighty creation, क्योंकि वो हमारे सर्व सक्तिमान परमात्मा के creature, जो उनके निर्मान कियेगे, जीवजन्तु में से भी एक है, as are the palms, जैसे coconut का पेड़ है, remember, the ancient right, that God bequeathed at the auspicious moment of creation, एक बात याद रखें, कि हमारे जो पूर्वज वालों ने कहे रखा है, कि जो परमात्मा की जो वसियत है, उसके, उसका एक सुबलक्षन पर हर किसी का अधिकार है, all living beings are the rightful generator of the earth, सभी जो प्राणी है, वो सब की सब, उसके उत्तर अधिकारी हैं प्रत्वी के, तो फ्रेंड्स ये वैकम मुहमद बसीर ने ये पूरी की पूरी स्टोरी लिखी है, बहुत ही गजब की उनकी जो सूच है, कि किस तरह से प्रत्वी पर इंसानों के सासरा जीव जन्दू का भी अधिकार है, बहुत मज़ेदार ये उन्होंने पार्ट लिखा हुआ है, वर्ट पावर देखते हैं फ्रेंड्स, हमें जनरली पक्षी उ जनर्वर उनकी आवाज को मिलाना है, क्या क्या है, उनकी आवाज को क्या कहते हैं, जैसे देखते हैं फ्रेंड्स हॉक्स यानि जो बाज है उसकी आवाज को अपन का कहते हैं ट्विटर कहते हैं उल्लू को हूट कहते हैं फॉक्सेस को स्क्रीम कहते हैं स्नेक्स की आवाज को हिस कहते हैं बर्ट की आवाज को चिर्पिंग कहते हैं हैंस को कैकल कहते हैं रेट्स को स्क्वीक कहते हैं केट्स को म्यू कहते हैं मंकी को चैटरिंग कहते हैं फ्रॉक्स को क्रोक कहते हैं ऐसेज गधी के आवाज को ब्रे कहते हैं कैमल की आवाज को गुरुट कहते हैं लॉएंस की आवाज को रो रेंधारना कहते हैं एलेफेंट की आवाज को trumpet कहते हैं Beez याने मदवख्य की आवाज को humming कहते हैं Flies मख्याओं की आवाज को buzzing कहते हैं Crow कववे की आवाज को कौ कहते हैं Goat पकरी की आवाज को bleed कहते हैं Frog बता ही दिये मैंने Mendak की आवाज को Croc कहते हैं चलिए देखते हैं What made the author feel secure and why अब पहला question जो था कि लेखक ने स्वयाम को किस बात से सुरक्षी समझा और क्यों समझा The author became the owner of the tiny little piece जो लेखक था वो एक छोटे से जमीन का मालिक बन चुका था Earth which was a two-acre plot जो दो-acre का plot था with coconut palm उसमें बहुत सारे नारियल के पेड़ थे and old house उसमें एक पुराना घर भी था that had to be renovate जिसका पुनरजीवन किया जाना था पुताई की जानी थी that's why he felt that his future was secure उसे ऐसा लगा कि मेरा भविश जो है एकदम बढ़िया है चलिए friends दूसरा देखते हैं question who are the first visitor to the farm उस खेत में आने वाले और पहले जो visitor कौन थे मेमान कौन थे तो खेत पर भ्रमण करने वाले पहले मेमान the first visitor to the farm were a wide variety of birds and butterfly in a great number सब भाजारों की संख्या में पक्षी और तितली आये थे write two ways in which the crow's irritated the author ऐसे दो कोई कारण बताओ जिसकी वज़े से लेखक जो है कववे से नाराज हो गया था या दूसरा question write two ways in which the crow irritated the author the lesson in rightful indicator of the earth कि इस lesson में जो लेखक था वो किन दो तरह से परिशान था पहला था the crow irritated the author in the following two ways दो तरह से परिशान था their rocus coin was more unbearable than the other birds उसकी जो करकस दोनी थी जो दूसरे पक्षियों से ज़्यादा असैनी हो रही थी दूसरा they placed on the coconut palm वो लोग जो नारियल के पेड़ पर बैट कर उस पे जो हमला कर रहे थे ये दोनों बाते उसे सबसे चिड़ दे रही थी friends आप इसका हिंदी भी देख सकते हैं और यहाँ पर मैंने जिसको रेडिंग ना आती है तो वो रेडिंग भी देख सकता है what similarity did the hawks share with the crow कौन सी चीज़े हैं जो बाज में और कववे में एक समान थी friends the crow used to preach on the coconut palm पहली बाद तो जो कववे थे वो नारियल के पेड़ पर क्या कर रहे थे उसका सिकार कर रहे थे खा रहे थे with the same intent उसी भावना से वो भी बैठे थे ताकि हमें कोई न कोई सिकार मिल जाए as hawks that was the similarity between them यही तो एक में समानता थी what was the majestic creature that the author encountered ऐसा कौन सा भव्य प्राणी था वहाँ पर जिसका लेखक से आमना सामना हुआ मुद्वेड हुई the majestic creature was the author encountered was a cobra यह आपर majestic कर लेंगे friends तो हमारा जो सबसे भव्य जो creature था वो था कोब्रा how did the author react to his wife's complain that the fruits were being consumed by birds और a mammals उसकी पत्नी ने सिकायत की कि बहुत सारे जो पक्षी और इस्तंदारी जी दोनों ही खाय जा रहे हमारे कोकोनट पर इसमें उसने क्या प्रतिकिरिया दी the author said to his wife उसकी पत्नी को कहा the author said to his wife उसने अपनी पत्नी को कहा that almighty God has created जिस पर सरसक्तिमान परमात्न है सबको बनाया and holds the whole universe और पुरे उनिवर्स को रखता है मतलब बना कर रखता है therefore इसलिए we should always remind ourselves इसलिए हमें सबका ध्यान रखना चाहिए that birds, पक्षियों का, बीच, जंगली जानवरों का, इंसेक, जीव जनतुओं का to are entitled to the produce of the earth इसलिए प्रत्वी पर जो भी उपता है उस पर उनका भी पुरा-पुरा अधिकार है चाहिए वो कीट पतंगे ही क्यों नहों जितना मनुस्का है उतना ही उनका भी उस पर अधिकार है How did the author justify a killing of rats? लेखक ने इन चुहों को मारने को किस प्रकास से उचित ठहराया? The author justified the killing of rats उसने इसलिए चुहों को उचित ठहराया उनके मरने को that the rats had to be killed so that we can live जदी चुहे मरेंगे तभी हम जिन्दा रह सकते हैं What were the consequences of poisoning the rats in and around? चारों तरब जब चुहे मरते ही चले गए घर के चारों और तब उसका क्या पढ़णाम हुआ By poisoning the rats in and around the house घर के चारों जब चुहे मरने लगे The rats were found dead चुहो को मरा हुआ पाया गया इनाटिक अटारियों पर भी पाया गया The strange spread all over the house उसकी जो दुरगंद थी सरलंग थी वो पूरे घर में फैलने लगी Why did the poisoning not stop the tender coconut to fall? उनके चुहो के मरने के बाद भी नारियल का गिरना बंद क्यों नहीं हुआ Tender coconut continue to fall even after poisoning the rat उसके मरने के बाद भी चुहो के मरने के बाद भी उसका गिरना इसलिए नहीं रुका Because the bats, because they were the bats लेकिन यह तो चमगादर थे who came in swam जो जुढ़माया करते थे after the dust, संध्या के बाद आते थे and clink और उस पर चड़ जाया करते थे to tender coconut और जो नाजुक और मुलायम coconut को वो खा जाते थे How did the author react to his wife's suggestion of buying a gun किस प्रकार से जब उसकी पत्नी ने बंदू खरिदने की जो सुझाओ दिया तो उस पर क्या प्रतिगिरिया दी Author was highly reluctant Author बिल्कुल भी इच्छा में नहीं था, इसके समर्था में नहीं था कि गन खरिदा जाये क्योंकि To him, gun was a symbol of cruelty उसकी अनसार तो जो बंदूक है वो हिंसा का प्रतीक है He told his wife, उसने अपनी पत्नी को कहा that man should never have had prevented it Manus ko तो इसकी खूजी नहीं करनी चाहिए थी, अविसकार नहीं करना चाहिए था What was the cousin's remedy for reading the form of the bed? उसके साले ने क्या उपाय दिया कि किस तरह से इन चमगादरों सो मुक्ति पाई जाए Cousins remedy for reading the form of the bed जो उसके साले ने जो उपाय दिया चुटकारा पाने का Was to finish all the beds hanging on two trees जो दो पेडों पर जितनी भी बाज लटके पड़े हैं उनको फनिस करना, उनको खतम करना For fulfilling his aim, उसने इस देश की पूरती के लिए bought an expensive grim looking उसने बहुत ही सुंदर दिखने वाली चमचमाती एक बंदुग ले आया And he planned to kill all the beds और उसने योजना बनाए कि पूरे चमगादरों को मार देगा Within two or three days, दो ती दिन में तो friends, यदि आपको कोई problem आती तो आप इसका reading पड़ भी सकते और Hindi भी आप देख सकते हैं Friends, जो लोग मेरे channel को पहली बार जुड़ें, इसको subscribe जरू करें friends और यदि आपको किसी भी lesson के answer चाहिए तो आपको मैं नीचे description में पूरे की link देदूँगा चले अगला देखते हैं friends, how are the bats saved, इस परकार से चमगादड बज गये, when author wife's cousin went to kill the bats, जब भी लोग उसको मारने के लिए चमगादड को, about a hundred people armed with lethal weapons, तब लगभग 100 से ज़्यादा लोग, घातक हतियार लेकर, यानि armed यानि सुसजित, surrounded them उन्होंने घेर लिया, and threatened और धमके दी to kill, मारने की, if they shot at the bats, यदि उन्होंने बैट के तरफ एक भी यदि निशाना लगाया, तो भी लोग उसे मार देंगे, consequently परिणा स्वरूप, they had to flee, उन्हें भागना पड़ा, and bats were said, और इस परकार से सब भी चमग अधर पर यदि उन्होंने गोली चला ही होती, तो निश्चीती वे लोग उन्हें मार देते वादिवासी लोग थे, what conclusion did the author derive from after the incident at the isolate, तब उस वहां के उस लेखक ने क्या परिणाम निकाला, after the incident at the isolate, author derived conclusion, तब वहां पर लेखक ने ये परिणाम ये निसकास निकाला, that bats are also one of the gods manigration, जो परमातना ने बना हजारो जियोजनतों में से एक जियोजनतों वह भी है, there are also rightful inhalator, वही उचित सही उत्तर अधिकारी of the earth, इस प्रस्वी के, thus the author had thought, तब उस लिखक ने सूचा, I didn't matter, इससे कोई फर्ट ने बढ़ता ही, तो coconut वहां बिंग देस्ट्रोइड की coconut को किया जा रहा है, as bad had also are rightful to the coconuts, उनका भी अधिकार है, उन चमगाद़ों का भी अपना एक उचित अधिकार है, उस पर right है, if it's to be satisfied, उन्होंने का कि हम अपने आपको संतुष्ट कर लेंगे with the remaining part, उस बचेवे भाग के साथ, after bats had taken their share, जो चमगाद़ों खालेगी, उसके बाद जो बच जाएगा, उस पर ही हम चंतुष्ट रहेंगे, तो friends, चलिए आपको question दिये जा रहे हैं, उसको आपको correct करना है, क्या वहाँ पर correct word आएगा, application form should be returned by December, 12 December, 12 December के पहले application form को वापस किया जाना चाहिए, यहाँ पर be returned आएगा, should be returned, for the particulars, जितने भी मुख्य रूप से, may be obtained from the senior tutor, for the particular may be obtained, जो हमारे senior tutor है, उनसे जो आगे के प्रापतांक और आगे की details है, वो ली जा सकती है, may be obtained, प्रापत की जा सकती है, only candidate, with relevant experience can be considered, जो ऐसे candidate है, जो relevant है, जो एकदम खास उससे सीधा संबन्द रखते हैं, और भो रखते हैं, can be considered, उन पर ही विचार किया जा सकता है, यह सब की सब इसी वाइज में है, friends, you would be expected to take part in the same sport, तुम से आसा की जाती है, कि तुम उसी sport में भाग लोगें, उसी खिल में, this post will be funded initially for three years, यह जो पोस्ट है, यह केवल तीन सालों के लिए इस पर fund की जानी है, उस पर पैसा दिये जाना है, name of the, name of two referees should be given, केवल दो ही referee के नाम दिये जाने है, interviews will be held in early January, जन्वरी के सुरु में ही interview को किया जाएगा, application should be made on this form only, इस प्रकार के form में ही application को जमा की जानी चाहिए, बनाए जानी चाहिए, teachers might be offered accommodation in college, teachers को रहने खाने के विवस्था भी offer की जा सकती है, चलिए match करना है, friends match the column है, petrol price, उसका सही answer आएगा, भी वाला have to be, have been increased, बढ़ रहे हैं, this jacket was made in Hong Kong, यह jacket है Hong Kong में बनाई गई है, competition rupees 5000 price to be won, पांच जार रुपे का जो प्राइज है वो जीता जाना है, five people were killed in the rally, rally में पांच लोग मारे गए है, the telephone has been disconnected, telephone को काटा जा चुका है, the appears the phone bill had not been penned, ऐसा लगता है कि phone का bill जमा नहीं हुआ है, further information will be sent to the candidate, आगी के information इस candidate को भेजी जाएगी, before the con, everyone was told to stay inside their homes, फसल आने के पहले हर किसी को कहा गया है कि वो अपने घर में ही रहे, smoking is not permitted anywhere in the station, smoking को कहीं पर भी allow नहीं किया गया, अनुमती नहीं दी गई है, the old town theater, जो पुराना जो नाटक ग्रह है, is currently being rebuilt, उसको फुर से बनाया जा रहा है, चले friends, अब यहाँ पर आपको question बनाना है, the book was written in 1973, question बनेगा, when was the book written, कब बनेगी, कब लिखी गई किताब, the book was left on the table, here, where was the book left, book कहाँ पर छुटी, two bridge was constructed last year, यह जो two bridge है वो पिछले साल बने है, when was the bridge constructed, यह जो यहाँ दा लिखना था, तो bridge कब बना है, it was designed by a German engineer, इसको German engineer ने design किया था, by whom it was designed, किसने इसको design किया है, it was completed in July, यह जोलाई में complete हुआ, in which month, it was, was it completed, बहुत simple है, आपको word, question वाला word लिखना है, एक helping word लिखना है, और उसके बाद, उसका mean subject लिखना है, it was destroyed by fire, इसको fire से इन्हें जला कर नस्ट किया गया है, how was it destroyed, यह देखो question word लिखना होगे, फिर helping word लगा होगे, फिर main subject लिखना होगे, और joke आतियों लिखना होगे, the mail is delivered at 10 o'clock, मतलब 10 बज़े mail जो है deliver की जाएगी, what time it is the mail delivered, कब की जाती है mail, चलिए अब आपको using somebody करके लिखना है, somebody clean the room everyday, कोई जो room को प्रतिक दिन साफ करता है, the room is cleaned everyday, जो passive wise में बदलना आपको, उसको हर दिन साफ किया जाता है room को, they cancelled all flight because of fog, जो कोहरे की वज़े से flight cancelled होगे, all the flights were cancelled because of fog, अब flight को cancel किया गया है, people don't use this road very often, जाज़तर लोग इसमें चलते नहीं है, this road is not used by very often, ये जो road है, लोगों के दोरा सामनता अप्यूग नहीं की जाती, somebody accused me of stealing money, कुछ लोग मेरे पर पैसा चुराने का आरूप लगाते हैं, I was accused of stealing money, मुझे इसलिए मुझे पर आरूप लगाएगा है पैसा चुराने का, how do people learn language, लोग कैसे सीखते हैं language, how is language learned, किस प्रकार से भासा को सीखा जाता है, people advise us not to go out alone, लोगों ने हमें अके लिए बाहर जाने से मना किया है, we were advised not to go out, हमें लोगों के द्वारा सला दी गई है, बाहर ना जाने की, people do not play cricket in America, अमेरिका के लोग cricket नहीं खेलती हैं, cricket is not played in America, cricket को अमेरिका में नहीं खेला जाता है, he knows me well, वह मुझे अच्छी तरह जानता है, I am well known to him, मुझे अच्छी तरह उसे जाना जाता है, तो friends, thanks for watching this video, मैंने आपको फिर से बोल रहा हूँ, जो मेरे चेनल में पहली बाज उड़े हैं, चेनल को सब्क्राइब कर लें, और बेल आइकन को दबाएंगे, तो आने वाले सभी मेरे important videos, आपको मिलते रहेंगे, और यदि आपको इस relation में कोई बात अच्छी लगी हो, या बुरी लगी हो, comment अवश्य कीजिएगा, एक comment से, मेरा ही moral बहुत boost up हो जाता है, ताकि मैं आपके लिए और अच्छे सी video बना सकता हूँ, friends, thanks for watching, till my next video, कर दो कर दो,